Hello everyone, welcome to Star Future. आज का जो टॉपिक है उसका नाम ही ये है the hidden secret of technical analysis. यानी कि टेक्निकल एनालिसिस आज के टाइम में मैक्सिमम लोग करते हैं और उसी के बेस के ऊपर बाइंग और सेलिंग चलती है। और नॉर्मली लोग ये फेस करते हैं कि हमें एक ऐसा एज मिल जाए जहां से हम एंटर करें और मार्केट वहां से बूम ऊपर या नीचे चला जाए, जैसे भी हमने ट्रेड किया है। लेकिन इसका एक बहुत बड़ा हिडन secret है जो आज आप सभी के साथ मैं शेयर कर रहा हूं। लास्ट तक इस पॉडकास्ट को सुनिएगा और you will get बहुत कुछ अच्छा। सो, अब अपने डिस्कस करते हैं कि टेक्निकल एनालिसिस एक्चुअल में होता क्या है और किस तरीके से Novoicetrader इसे देखते हैं और किस तरीके से एक प्रोफेशनल इसे देखते हैं। टेक्निकल एनालिसिस के अंदर सबसे बड़ी डेफिनेशन यही मानी जाती है कि एक ऐसा चार्ट पैटर्न जो कि एक कैंडल्स फॉलो करती है, लाइक डो थ्योरी हो गया, जिससे अपने पता लगा सकते हैं कि मार्केट एक अप ट्रेंड में है या डाउन ट्रेंड के अंदर है। लोग कहते हैं कि swing high swing low, swing high swing lows लगते हैं तो वो एक डाउन ट्रेंड बन रहा है या अप ट्रेंड बन रहा है। Head and Shoulder पैटर्न है, चैनल्स हैं, ट्राइंगल्स हैं, या फिर कप एंड हैंडल हैंडल है। ये सभी क्या होते हैं? ये सभी एक पैटर्न है जिसको हम कहते हैं कि एक चार्ट फॉलो करता है। नेक्स्ट पॉइंट पे अगर अपने ये देखें कि अलग-अलग Novoicetrader इंडिकेटर्स यूज करते हैं, like stochastic RSI, MACD, averages, moving averages etcetera etcetera, तो काफ़ी सारे। ये पूरे के पूरे सभी टेक्निकल एनालिसिस, क्या कभी सोचा है कि ये बनते कैसे हैं? इन सब के बारे में अपने दो मिनट बाद में बात करेंगे, लेकिन उससे पहले कुछ और बातें करते हैं। ऐसा कभी कभार ये मान लेते हैं, हम ये हमेशा मानते हैं कि जब कोई भी नेक ब्रेक होती है, Head and Shoulder पैटर्न बना और कोई भी जब उसकी नेक ब्रेक होती है तो मार्केट उतना ही नीचे जाएगा जितना वो उसकी हेड था, जितना उतना उसकी नेक से हेड तक का डिस्टेंस था उतना ही वो नीचे जाएगा। तो हम एक टारगेट लगा के वहां तक सोच सकते हैं। ऐसे ट्रेड्स I know कि ये सही है, हम ट्रेड ले सकते हैं ऐसे ट्रेड्स। या कभी कभार ऐसा भी होता है कि लोग moving average, exponential moving average ten जब ट्वेंटी को क्रॉस करता है तब एक भयंकर बाइंग आती है। ये चार्ट के अंदर जब भी आप देखोगे, विजुअलाइज करोगे कि मूविंग एवरेज टेन जब ट्वेंटी को क्रॉस करेगी तो एक अच्छी बाइंग, या फिर नीचे की तरफ अगर क्रॉस किया तो सेलिंग आती है। सो ये सब थिंकिंग प्रोसेस एक Novoicetrader की हमेशा रहेगी। हमें इससे अलग सोचना है, जो कि एक ट्रुथ है कि ऐसा लोग करते हैं। अगर हमें ऐसा लगता है कि EMA टेन ट्वेंटी के ऊपर जाने वाला है तो डेफिनेटली हमें उससे पहले बाय करना पड़ेगा ताकि Novoicetrader उसे ऊपर लेके जा सके। लेकिन कभी कभार वो ट्रैप भी हो जाते हैं। क्या आपको ऐसा लगता है कि ये जितने भी मूविंग एवरेज बन रहे हैं ये सर सिर्फ और सिर्फ तीन चीज़ों से बन रहे हैं? ये बात कर रहा हूं मैं प्रोफेशनलिज्म की। सिर्फ तीन चीज़ें। सबसे पहला है फियर, दूसरा है ग्रीड, तीसरा है doubt, third is doubt, right. यानी कि लोगों का जो भी बिहेवियर रहता है किसी भी पॉइंट पे, यानी कि मार्केट अगर नीचे सपोर्ट को टच करता है तो वहाँ से अचानक से बाउंस हो जाना, वो सिर्फ और सिर्फ उनकी एक ग्रीड को शो करता है। अच्छा, वहाँ से वापस जब नीचे आता है तो लोगों के मन में एक फियर जनरेट होता है कि अगर ब्रेकआउट हो गया तो उनका स्टॉप लॉस हिट हो जाएगा, ठीक है। कभी कभार क्या होता है कि ऐसे पॉइंट के ऊपर आने के बाद like head and shoulder pattern बन गया मान लो, लेकिन उसकी नेक लाइन से वापस क्या वो Head and Shoulder सक्सेसफुल होगा या नहीं होगा, सिर्फ इस पॉइंट को रखने के लिए लोग एंट्री कर लेते हैं, तो वो एक डाउटफुल एंट्री है, ठीक है। तो ओवरऑल इन सब चीज़ों में हमने क्या सीखा कि मार्केट के अंदर जितने भी इंडिकेटर्स होते हैं वो सिर्फ तीन चीज़ों पे चलते हैं कि लोगों का क्या इस कहाँ पे वो फियर है, कहाँ पे उनको डर लग रहा है, कहाँ पे वो डाउटफुल है, या कहाँ पे उनकी ग्रीड ज़्यादा जनरेट हो रही है। तो आगे हम आगे वाले पॉडकास्ट के अंदर बहुत बढ़िया बढ़िया टॉपिक कवर करने वाले हैं, जिसके अंदर हम ये समझेंगे कि पर कैंडल एनालिसिस के अकॉर्डिंग किस तरीके से हम ये जान सके कि यहाँ पे फियर है, यहाँ पे ग्रीड है और यहाँ पे लोग डाउटफुल एंट्री ले रहे हैं, जिससे हमारा एक प्रोफेशनलिज्म इंक्रीज होने वाला है। और definitely today I do a promise, आज काफ़ी सोचा तो सोचा एक प्रॉमिस कर दूं आपसे कि आने वाले समय के अंदर हम जल्द ही जो बुक्स है, बड़े-बड़े ऑथर्स की जो बुक है, उनको हिंदी में रिप्रेजेंट करने वाले हैं और डेफिनेटली एक शॉर्ट समरी बेस के ऊपर हम डिस्कस करेंगे, एक लॉन्ग डिस्कशन, एक बड़ा पॉडकास्ट हम शूट करेंगे। सो, एक पॉइंट और अपने देखते हैं यहाँ पर कि हमें आगे किस तरीके से चलना है। तो सबसे बड़ा secret ही मैं आप यही बताने वाला हूँ कि जितने भी टेक्निकल एनालिसिस हम करते हैं, जितने भी इंडिकेटर्स हैं, वो सभी तीन चीज़ों पे चलते हैं, फियर, डाउट और ग्रीड के ऊपर। सो डेफिनेटली हमें इनसे कैसे बचना चाहिए और किस तरीके से हम एक्शन ले सकते हैं, तो इसके लिए एक स्मार्ट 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 चॉइस और हिडन secret बता रहा हूं मैं आपको, ध्यान से सुनो, लिखो। फर्स्ट ऑफ ऑल ये चीज देखो कि मार्केट में वॉलेटिलिटी कितनी है। वॉलेटिलिटी मतलब मार्केट की मूवमेंट किस तरीके से होती है जब उस पॉइंट के ऊपर आ जाता है। अगर मार्केट की मूवमेंट के अंदर स्ट्रेंथ ही मूवमेंट है, अप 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 की तरफ स्ट्रेंथ ही मूवमेंट है और मार्केट वहाँ से ब्रेक करता है किसी भी लेवल को, तो डेफिनेटली जो फर्स्ट पुल बैक होगा उसके बाद मार्केट वहाँ से अप जाएगा, ठीक है। तो this is the first thing, right, क्योंकि वहाँ पे मार्केट की स्ट्रेंथ है, वहाँ पे अच्छे प्रोफेशनल ट्रेडर वहाँ पे एंटर हुए हुए हैं, ठीक है। नेक्स्ट थिंग, हम ये जान सकते हैं कि ये चीज़ कंसीडर करो कि कहाँ पे प्रोफेशनल ट्रेडर्स या कहाँ पे लोगों की साइकोलॉजी के अकॉर्डिंग उन्होंने स्टॉप लॉसेज रखे होंगे, कहाँ पे उन्होंने एंटर किया होगा, कहाँ पे जो, जो लोग एंटर किए हैं कहाँ पे उनको प्रॉफिट्स हो रहे हैं, ठीक है, कहाँ पे वो पर्सन Exit कर सकते हैं। तो ये जितने भी एजेस होते हैं, जो सपोर्ट होते हैं, रेजिस्टेंस होते हैं, सेंट्रल पिवोट रेशियोज होते हैं, न्यूट्रल पॉइंट्स होते हैं, ये सभी एक Price Action के अकॉर्डिंग ये आइडेंटिफाई करते हैं कि यहाँ पे पिछली बार जब हम आए थे तब हमने ये पॉइंट किया था, और डेफिनेटली लोगों की मेंटेलिटी ये रहेगी कि जब हम इस पॉइंट पे फिर से आएंगे तो हमें यहाँ पे क्या करना है, Exit करना है। तो यहाँ पे सपोर्ट और रेजिस्टेंस वर्क करता है, ठीक है। कोई भी अच्छा सपोर्ट मिले तो वहां से बाउंस बैक होने की प्रोबेबिलिटी भी ज़्यादा है। ये बात नेचुरल है कि डाटा पॉइंट्स भी बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, ठीक है। तो लोग डाटा पॉइंट्स के ऊपर भी बहुत ज़्यादा फोकस करते हैं और करना भी चाहिए, because data points are important. कि अगर call side interest, open interest increase होता जा रहा है, आरओआई में चेंज हो रहा है, तो नेचुरल सी बात है ना कि वहां पे राइटर्स ज़्यादा एक्टिव है, मार्केट यहां से ऊपर वो जाने नहीं देंगे, it's obvious right. वो उसको अपने मैच कर सकते हैं Price Action के साथ, लेकिन उसके लिए एक एंट्री पॉइंट होना चाहिए और हमें एक प्रॉपर एज पता होना चाहिए कि कहां से हम एंटर करें कि मार्केट ऊपर चला जाए, ठीक है। सो ओवरऑल मार्केट की मोमेंटम को देखना है, मार्केट की स्ट्रेंथ को देखना है। प्रीवियस स्विंग, पहला स्विंग कैसा था मार्केट का, पहला स्विंग अगर वीकर था, उसके बाद पुल बैक आया, जब मार्केट फिर से ऊपर गया तो उसका स्विंग की क्या ग्रोथ थी, अगर उसकी स्विंग की ग्रोथ अच्छी थी तो नेचुरल सी बात है वहां से ट्रेंड चेंज हो सकता है या वहां से अपने अच्छा ट्रेड ले सकते हैं, ठीक है। तो we should know about it. और ये सभी बातें जो मैंने आपसे कही है, I know कि आपको ऐसा लगता होगा कि किस तरीके से हम इन चीज़ों को मैनेज करें। आपको एक नया पॉइंट, एक नया सीड मैंने आपके माइंड में डेवलप किया है, जिससे आपको ये पता लगेगा कि हमें मार्केट को एक स्ट्रेट फॉरवर्ड डायरेक्शन से नहीं देखना है, मार्केट में बियर्स को भी ध्यान से देखना है और बुल्स को भी ध्यान से देखना है। दोनों में से जो हमें स्ट्रॉन्ग लगेगा हम उसकी साइड बैठने वाले हैं, ठीक है। सो ये सब Price Action से पता लग सकता है, लेकिन you should know पर कैंडल इंटरप्रिटेशन। उस पर कैंडल की इंटरप्रिटेशन हम जल्द ही करेंगे और जल्द ही आपके साथ कुछ नया इंट्रोड्यूस करने वाले हैं जो आज तक किसी ने नहीं किया है। All right, so I hope you enjoy this podcast. Thank you for watching, thank you for listening this podcast. All the very best, bye bye, see you later. All the very.